केंसरगार जहां आम बजट की तैयारी में जूटी है वहीं हम अपने चैनल के माध्यम से बता रहे हैं कि आम बजट में वह किस तरह का प्राधान करें वहीं हैं ती हमारे साथ तमाम वर्किंग कलास की बिजनस विमेन हैं इनसे बात करेंगे कि आखिरा इन लोगों की क्या उम्मीदिया आम बज़ट से, क्या-क्या चीजे उसमें शामिल होनी चाहिए, ताकि इन्हें डिक्कत नो हो, और इनकी लाइफ काफी स्मूथ हो, तमाम वरकिंग कलास की महलाएं हमारे साथ हैं, इनसे बात करेंगे, हमारे साथ जीवन जोती जी हैं, इनसे बात करेंगे, जीवन जोती जी आम बजट आने वाला है, मोधी जी के जितने आला अदिकारी हैं, सभी लोग लगे हुए हैं, और लोगों से भी अलग सेक्टर से मिटिंग कर रहे हैं, आप वर्किंग क्लास की लेडी हैं, तो आप क्या चाहेंगी इस बजट में शामिल हो ताकि आप लोगों को सहुलियत हैं मैं ऐसा पूपिशनल चाहती हूँ कि वर्किंग वुमन, सिंगल वुमन वुमन हो आट्रावलिंग बाई एर, बाई ट्रेन, या एवन मेट्रो में आट्रावलिंग बाई काब्स, और आट्रावलिंग बाई मेट्रो, त्रावल शुद बीडिस्काउंटेड, आट्रावलिंग में, तो आप अपने काम को और आगे बढ़ा सकती हूँ, और मैं को सोचना नी पड़ेगा, अपने काम को बढ़ाते हूँ, कि मुझे ट्रावल में इतना पैसा खर्च हो रहा है, तो I think women should be given some advantage over the rest of the population. थोड़ा सो सुझाओ देंगी क्या slab कितना होना जाए, कितना परसेंट कम हो जाए ताकि आपके लिए साहलियत हो जाए? At least 20%. 20% कम हो यह ट्रावलिंग में और तमाम ट्रावलिंग में. Leiza जी हमारे साथ है, Leiza जी आप किस तरह की उमीद रख्तिंग बजब से? This is the time of the year that everybody is hoping our finance minister has some good news for us for this coming budget. That I think that economy of the country will flourish only if money is in the pocket of the consumers. The government says, especially Modi ji says, selfie with girls, baby, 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 baby. The women are empowered. So, what do you expect women's empowerment? The savings limits are the first, the same, the gender and the ladies. Now, there are no differences between women. Both limits are the same. The savings limits should be... So, you have to raise the slab so that the disparity in them will be reduced. What do you expect us with? I expect from the Modi government to the maternity leave ladies to give them to less than 6 months. Because the government recommends 6 months of breastfeeding. But in the private sector, maternity leave is only 3 months. So, it is very difficult to get back to work. To leave your children's little 3 months. So, the government needs to give them to less than 6 months. Because the government also applies that same thing. The government also applies to 6 months. So, I want to give them to the government, that the government will give them to less than 6 months. The first maternity leave is in private sector. पहले साल तो उन्होंने नहीं किया लेकिन इस बार अच्छे दिन हो इसके लिए आप क्या मांग करेंगे। बेसिकली जो वरकिंग वुमिन्स है बिजनस क्लास हैं हम लोग चाहते हैं कि सबसिडाइज रेट पे उनको लोन दिया जाए और इनीशल पीरेड में जब इंट्रस जो है वो हटाया जाए और रेट अफ इंट्रस भी कम हो वुमिन्स के लिए इस बार केंसर कारने स्टार्ट अगर मेकिन इंडिया की बात कर रहे हैं तो महलाओं को एक स्टार्ट अप उनने पैर पर खड़े रहने के लिए तमाम इस तर हम जो टैक्स है और जो वैट है मिला के इतना जादा होता है कि जो भारा हजार का बिलाना चाहिए वो दो हजार का हो जाता है तो बेसिकली उस पे भी रेट अफ इंट्रस कम होना चाहिए तो बहुत हाई लेवल पे वो डोनेशन्स मांगते हैं तो जहां पे लड़कियों की बात है कि लड़कों को बहुत प्रियोरिटी जाती है हर चीज में तो लड़कियों को आगे होना चाहिए तो उसमें उन्हें कुछ करना चाहिए एक चीज और जो सवाल बार बार उठता है इसके इंडिया की बात होती है तो महलाएं किस तरह से और एंटर पैरों पर खड़ खड़ी हो सके इसके लिए कोई खास दिमांड मेरे खील से जैसे कि हमारे यहां फीमिल डॉक्तर्स काफी कम है या फीमिल क्लिनीक काफी कम है इसको बढ़ावा दिया जाना चाहिए हूँ है ना कि जो विमन है दे आर एनिमेक उनको उनको इसे तो इसे जुनल पर आबलम होत मेल डॉक्टर में इतना कंवर्टेबल ना हो पाए अपनी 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 प्रॉब्रम्स देकर तो विमन क्लिक्स इस्टाबिश्मेंट शुड बी मोर उसमें छूट दी जाए अगर हम बात करें वर्किंग क्लास या बिजनस क्लास की महलाओं की जो रात दिन उसमें महनत कर र तो जो सबका साथ सबका विकास का नारा मोधी सरकार लगातार दे रही है क्या वो इक्विलिटी आपो इसके लिए हमारे सब्सके की अंडर उसको बढ़ा दी जाए जो करण्टि अभी और ipe l जो आटो लोन है और उस पर सबसीडी दी जा सकती है ताकि जो सिंगल वरकिंग मदर्स है या फिर जिसमें डूल इंकम है लेकिन एक ही गाड़ी है उसके लिए उसके लिए और उसके लिए उटों को सुविधा मिल जाएंगी अगर सबसीडी हुई तीसरी बात यह है कि जो पर काफी असर पड़ जाएगा यह बहुत बहुत धन्वाद कि यह तमाम और वर्किंग क्लास की विमेन हमारे साथ थी और अपनी मांग को ले करके मोधी सरकार से अपिल की है कि तमाम जो इनकी मांगे हैं वो आम बजट में शामिल किया जाए ताकि ज्यादा से ज्यादा मह आ सके और देश के विकास में अपनी भूमी का अदा कर सके कैवाम पॉंच शर्मा के साथ मनोहर केसरी टोटल न्यूज दिलनेग